आजकर दोस्तों मैं देविधास खत्री जैसा कि आप जानते हैं मैं हर बार एक ने कलाकार से संगीत कार से म्यूजिक कार से पत्रकार से रूपर को करवाते रहता हूं आप लोगों को आज हमारे साथ हमारे जो महमान बैठे हैं वो कलमेश त्रिपाठी जी हैं जो एक मांजे हुए पत्रकार हैं सिनियर पत्रकार हैं इन्होंने राष्टी सहारा में बहुत सारे और पेपरों में काम किया अभी आपको इनकी जुवाने सुनाते हैं कि इनके जीवन में क्या उतार चड़ाव रहा और अपने केरियर में इन्होंनों किन-किन पत्रिकाउं में काम किया। दरसल छात्र जीवन में मुझे जिस तरह से आर्थिक कटनाईयों का सामना करना पड़ा। उसने मुझे आर्थिक रूप से आत्निरभर बनने की प्रेणा दी। मेरा रुजान पत्रकारिता रेडियो टीवी में था और मैं मानता था कि मेरे खानदान से बिलकुल अलग हट करके पसंद करने का एक रास्ता है लेकिन फिर भी मेरे घर के लोगों ने मुझे बड़ा समर्थन किया। सबसे बड़ी बात थी कि आंतरिक उर्जा हो और अंदर की दुनिया हो जिसको आप अपने हाथ से रचा बसा सकते हूं एक अलग पड़ंडी अपने हाथ से बना सकते हूं और उसके राही खुद बन सकते हूं तो मंजिल सपने में भी आती है और मंजिल पाने के तरीके भी स साथ भी हुआ मैं जब प्रताबगर से दिल्ली आया 26 साल पहले तो मैं मुसीवितों में तो था ही लेकिन मेरे सामने एक राष्टी सहरा की जिम्मेदारी भी थी उस समय राष्टी सहरा का रिसर्च टेवलप्मेंट भी खुला था जिसमें जिसके लिए मुझे कई तरह के इनोवेटिव रिशर्च वर्क करना पड़ता था उसमें पॉलिटिकल फीगर्ज के भी थे उसमें लिट्रेटी के भी लोग थे। मिस्सिलेनियस था बिलकुल कि मुझे कब किया किसके सामने हाजिर होना होगा कभी-कभी तो दूसरी लैंगुजेस के लोग जिनसे मेरा पाला पढ़ता था और उनसे बातचीत करने में इंग्लिश मेडियम ही बहुत सहारा बनता था मैंने उनके साथ काम किया और रेडियो में मेरी खास तोर पर रूची थी क्योंकि मैं आकाशमाणी लाहबाद का कैसले नमसर था तो दिल्ली में आने के बाद मेरी लिए काम ज्यादा आसान हो गया था तो लोगों ने कहा कि आप यहां के लाइक हैं आप नियूज लाइक हैं तो बात में चल करके मैंने बहुत समय बात जाकर के 97 में करीब All India Radio की Hindi News Service है उसको जॉइन किया इसमर में वहाँ एडिटर हूँ और मुझे इस बात की खुशी है कि मैं अपने काम से संतुष्ट हूँ और मेरी जो योकिता है उसको मैं वहाँ दिखा पा रहा हूँ अमारे जो हिंदी के शुरूता हैं जो समाचार सुनते हैं रेडियो में लगातार उभी प्रेडा सुरूत बने हैं बस इन ही बातों के साथ सरे एक बात और मैं आपसे जुबां के लिए कि आप क्या मैसेज देना चाहते हैं कि उनको क्या करना चाहिए अभी बहुत सारे ने जुबा जो आगे आने से कतराते हैं तो उनके लिए आप क्या मैसेज देना चाहते हैं उनके लिए तो यही मैसेज है कि वो अपने को पहले कि वो क्या कर सकते हैं, उनके अंदर जितनी अपनी योगेता है, क्या उसके एकॉर्डिंग कैपेसिटी भी है, क्योंकि योगेता होना ही परियात नहीं होता है, उस योगेता को मल्टिप्लाई करना, उसको मट्रिलाइज करना, उसको जमीन पर उतारना तो सबसे बड़ी बात और हमारे अनुभो भी उसको लिए खात पानी का काम करते हैं, हमारे लिए उर्वरा शक्ती पैदा करते हैं, तभी कोई कुछ कर पाता है, जब वो अपनी योगता के मताविक अपनी कैपेसिटी को अपनी क्षमता को गर्नर कर ले, आकार दे ले, उसी तरह से जैसे एक कलाकार है, कलाकार कई तरह के होते हैं, कुछ कलाकार तो होते हैं, बस यूही हलके फुलके पेशेवर होते हैं, जो सो दो सो चार सो रूपए रोज कामाने वाली दिहारी मस्दू जैसा काम करते हैं, वो छोटी-छोटी पेंटर की दुकान ही खोल लेते हैं, कुछ कलाकार ऐसे होते जो स्वता प्रसूत होते हैं, जो किसी कॉलेस से, किसी युनिवर्सिटी से जब डिग्री लेके बाहर आते हैं, तो उसको बेहतर इस्तेमाल करते हैं, किसी कोई देरगा से जोड़ जाते हैं, किसी कलाकेन से जोड़ जाते हैं, किसी वास्तुकला डिजाइनर से जोड़ जाते आप गड़ी स्टूडियो में तो आपको कैसा लगा जहा है? यहां मैंने जो आर्ट वर्क है जो यहां प्रस्तर के पर काम हुआ है पत्थरों को कुरेदने का काम हुआ है लकडी को ठीक करके उसको एक कला का रूप दिया है सकर्पचर का काम हुआ है यह भी एक अच्छा प्रयास है और endeavor कला की सीमा नहीं होती यहां जो काम हुआ है यह इसकी सीमा है इसकी सीमा से आगे बढ़ Ultra कला की कुछ सिमा नहीं होती यह स्मंदर की तरह होता है जितनी गहराई में जाते जाओ उतना सीखने को मलते हैं तो इसलिए इस केंडर से लोग प्रेडित होंगे यहां से सीखेंगे यहां की पसीने से सीख करके उसको सोने में बदल देंगे और इस तरह से अपनी जेवन को बहतर बनाए लेंगे दन्यवाद दोस्तों आपका भी दन्यवाद आप हमारे स्टूडियो में दोस्तों मैं अगली बार फिर मी लंगवा किसी नई कड़ी के साथ किसी ने कलाकार्ट के साथ तब तक दिविदास कात्री को दोगए जाए मस्क्राइब